नमस्कार प्यारे किसान भाइयों, आपका अपना ही चैनल Village Kisan में आप सभी का स्वागत है। मैं आपका दोस्त संतोष। ये जैविक कीटनाशक है। जैविक कीटनाशक किस प्रकार से बनाया जाता है वो आप इस video में देखेंगे और कौन सी बेल कौन सी पौध को ला करके बनाते हैं वो सारे कुछ आप इस video में देखेंगे और सभी पौध को चिन्हित आपको हम करवाएंगे। जहां पर ये पौध होता है डायरेक्ट वहीं से लेकर के आपको चिन्हित करवा करके फिर आप लोगों को सिखाएंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर दे और video को like कर दे। तो ये जो देख रहे हैं ये नीम है। तो नीम के जो पेड़ होते हैं आपके घर के आसपास मिल जाते हैं। तो देख रहे हैं कि ये नीम का पेड़ है। मैं यहाँ से नीम का जो ये पत्ते हैं वो लिया हूँ। तो छोटे-छोटे जो शाखा होते हैं इसको वो तोड़ लिया हूँ मैं और इसमें से जो पत्ते हैं उसको मैं यूज़ करूँगा और इस शाखा को भी यूज आप कर सकते हैं। तो चलिए इसको मैं ले लेता हूँ। ये जो हांडी है मैं इसको मैं रख देता हूँ, इस प्रकार से मोड़ के रख दूँगा। फिर उसके बाद ये जो देख रहे हैं ये अकौन है, इसे आँख भी बोलते हैं। आपके इधर इसको क्या बोलते हैं हमको कमेंट करके आप बताइए। तो इसको भी मैं ये देख रहे हैं कि ये रोड किनारे ये सड़कों पर मिल जाता है। जो खेती बाड़ी जहाँ पे होते रहता है उस उस सड़कों पे किनारे में ये बहुत सारे इसका पेड़ लगा होता है। तो चलिए मैं इस प्रकार से जो देख रहे हैं इसको पास में ला करके बिल्कुल मैं दिखाता हूँ। ये जो आप देख रहे हैं ये आराम से मिल जाता है। तो देख ले शहरों में भी बहुत सारे जो जंगल वाले इलाके होते हैं उस समय जो रोड के किनारे या जंगलों में ये बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो इसे आँख भी या अकौन भी बोलते हैं। इसको पत्ता तोड़ देने के बाद इसमें वाइट वाइट सा गोंद निकलता है, ये जो देख रहे हैं आप ऐसे। तो चलिए अब इसको मैं रख देता हूँ। तो इसको भी मैं रख दिया हूँ। उसके बाद ये जो देख रहे हैं ये कर्मी इसको बोलते हैं। तो कर्मी के फूल से तो आप पहचान ही जाते हैं होंगे कि ये जो देख रहे हैं ये ये कर्मी है। तो ये जहाँ पर पानी वाला इलाका होता है वहाँ पर होता है, या जहाँ धान की खेती लगा होता है वहाँ पर पानी होता है तो कभी-कभी धान में भी मिल जाता है। तो देख रहे हैं यहाँ से मैं ले लेता हूँ इस प्रकार से इसको खींच करके। ये देख रहे हैं ये कर्मी है, इसको ले लेता हूँ। ये जो देख रहे हैं जड़ें भी खींच गया है। तो मैं जब कीटनाशक बनाऊंगा तो इसका जो जड़ होता है वो मैं हटा दूंगा। तो ये देख सकते हैं कि यहाँ से मैं इतने सारा ले लिया हूँ और यहाँ से ये देख रहे हैं कि कितना अच्छा इस प्रकार का इसका पत्ता होता है। तो चलिए यहाँ से जो जड़ होता है उसको मैं हटा देता हूँ और बाकी ले आकर के इसको साफ़ कर दूंगा मैं। जो जड़ें होता है ये सब ये हटा दूंगा इस प्रकार से। तो चलिए इसको भी मैं डाल देता हूँ इसमें हंडी में। तो इसको डाल दिया हूँ। और ये जो देख रहे हैं ये बकायन का पत्ते हैं। तो बकायन तो आप समझ ही रहे होंगे, नहीं समझ रहे हैं तो चलिए इसको ब्रिज के पास ले आता हूँ। यहाँ पर बाजू में ही है। ये बहुत ऊंचा था तो मैं ऊपर चढ़ कर के ही video इसका बना लिया था। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये बकायन है, नीम के जैसा ही होता है, नीम का ही एक प्रजाति ये माना जाता है।
तो इसमें कीटनाशक के बहुत सारे तत्व पाया जाता है, तो इसको भी मैं लिया हूँ। तो चलिए इस प्रकार से जो देख रहे हैं कि पत्ते इसके होते हैं, तो इस पत्ते को भी और इसको सखाए को भी जो है मेरे साथ सबको रख लूँगा। तो ये जो देख रहे हैं बकान का पौध है, इस प्रकार से इसका पौध होता है, देख रहे हैं। तो आप चिन्हित हो ही गया होगा आपको। इसको भी मैं रख लेता हूँ हांडी में। तो चलिए इसको मैं हांडी में रख लेता हूँ, इस प्रकार से इसको रख लूँगा। और ये जो देख रहे हैं बलिया कोचिया है, इसे बलिया कोचिया के जो ये जो झाड़ी होता है वो जंगलों में ज़्यादा पाया जाता है। यहाँ जहाँ पर जानवर या आदमी वगैरह नहीं जाते उस साइड इसको ज़्यादा पाया जाता है। जहाँ नमी होता है, नमी वाला जगह पर ये ज़्यादा होता है। अगर शहरों टाउन में देखते होंगे कि शादी विवाह में जो होता है इसका सजाने का काम इसको बलिया कोचिया को इस तरीके से या गाड़ी पर सजाने का काम इससे बहुत ही ज़्यादा होता है। तो ये आप समझ ही गए होंगे। चलिए पास से मैं दिखा देता हूँ। ये देख रहे हैं, ये बलिया कोचिया इसको बोलते हैं। तो चलिए इसको भी मैं हांडी में रख लेता हूँ। इसको मोड़ करके इस प्रकार से इसको इसमें डाल दूँगा। फिर उसके बाद आता है भाँट। ये जो देख रहे हैं ये भाँट है। तो भाँट आपको सड़क के किनारे जहाँ से वन की तरफ अगर शहर से या गांव से रास्ता जा रहा होता है या कहीं आपके पास खेतों वगैरह में देखने को मिल जाएगा, जंगलों में मिल जाता है। तो ये भाँट है, देख रहे हैं इस प्रकार से। तो इसको मैं काट लिया हूँ, जितना मुझे ज़रूरत था ज़रूरत के हिसाब से मैं काट लिया हूँ। ये जो देख रहे हैं इसमें भी फूल नहीं आया है, इसमें ब्लू ब्लू सा फूल लगता है और छोटा छोटा इसमें दाने जैसा फल भी लगने लगता है। तो ये भाँट है। तो चलिए इसको मैं डाल देता हूँ हांडी में। तो ये लीजिए, मैं इसको डाल दिया। और इसे कनैल बोलते हैं, कहीं इसको झरकनैल बोलते हैं। आपको इधर क्या इसको बोलते हो कमेंट में बताइए। इसको ये जो देख रहे हैं फूल, फूल से आप पहचान गए होंगे। तो चलिए पहले फूल वाला डाली जो होता है उसी को काट लेता हूँ। ये देख रहे हैं इस तरीक़ा से इसका फ्लावरिंग कितना अच्छा है, येलो येलो कलर का है। तो जितना मुझे ज़रूरत के हिसाब से चाहिए होता है उतना मैं काट लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ पास में ला करके। ये देखिए इसे कनैल बोलते हैं। ये जो देख रहे हैं इसके इस तरीके का पत्ता होता है, देख रहे हैं। और पौध भी पीछे देख रहे हैं और फूल भी देख रहे हैं। आपको ये चिन्हित हो ही गया होगा। तो मैं जो भी चीज़ इसमें रखा हूँ, झाड़ी या बेल लिया हूँ, सब चीज़ का मैं चिन्हित करवाता हूँ गारंटी के साथ। ये जो देख रहे हैं, तो चलिए इसको मैं मैं रख देता हूँ हांडी में। तो यहाँ पर मैं इसको रख दूँगा। और उसके बाद ये जो देख रहे हैं ये अमरलत्ती का जो छोटा वाला अमरलत्ती होता है, ये ये छोटा वाला, एक बड़ा वाला अमरलत्ती होता है, एक छोटा वाला होता है। तो छोटा वाला अमरलत्ती है, बड़ा वाला अमरलत्ती का पत्ता जो होता है इसे थोड़ा बड़ा बड़ा होता है। इसको मैं पास में ला करके बिल्कुल मैं दिखाता हूँ। छोटे छोटे से इसमें दाने होता है। ये जंगलों में पेड़ के ऊपर चढ़ा होता है, किसी भी पेड़ के ऊपर ये नीचे से चढ़ जाता है। तो ये देख सकते हैं इसका फली भी है, फली पक जाने के बाद ये काला काला सा हो जाता है।
तो इसको भी मैं लिया हूँ। इसमें भी कीटनाशक तत्व जो है वो बहुत ज़्यादा पाया जाता है, तो इसको मैं लिया हूँ। चलिए मैं इसको अब हांडी में रख देता हूँ। तो इस प्रकार से मैं इसको हांडी में रख दूँगा। फिर उसके बाद ये जो आता है, जो देख रहे हैं, ये धतूरा है। तो धतूरा के तो आप भली भांति जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो इसको देख सकते हैं। ये इसका पौधा है, ये देख सकते हैं, और इसमें फूल लगा हुआ है। फूल से आप चिन्हित हो गए होंगे। ये देख सकते हैं कि इस प्रकार से इसका फूल आता है और इसका पत्ते भी देख रहे हैं आप, इसका जो झाड़ी है वो भी आप देख रहे हैं। अगर फिर भी नहीं चिन्हित अभी तक हुआ है तो चलिए मैं इसका जो फली होता है जिसे धतूरा बोलते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो आप देख रहे हैं फली, ये इसका फल है, तो इससे आपको चिन्हित हो गया होगा कि धतूरा है। तो चलिए इसको भी मैं हांडी में डाल देता हूँ। तो देखिए इसको डाल दिया हूँ इस प्रकार से, और इसमें जो है मैं पानी डाल दूँगा। तो बाल्टी में मैं पानी लिया हूँ, तो इसमें एक बाल्टी पानी मैं डाल देता हूँ। तो पहले जग से डाल देता हूँ एक जग, फिर उसके बाद मैं बाल्टी से उठा करके इसमें डालूँगा। देखिए मैं डाल दिया हूँ इसको सारे को इसमें डाल करके, और फिर इसको ढक दूँगा। ढकने के बाद फिर इसको चूल्हे पर चढ़ाऊँगा। तो लेकर के चूल्हे पे मैं चलता हूँ। तो देख रहे हैं कि चूल्हे पे मैं इसको चढ़ा दिया हूँ और जो नीचे से जो आँच होता है वो आग लगाना शुरू कर दिया हूँ। तो इस पर लग रहा है। इसको जब तक उबालना होता है, पकाना होता है कि जितने भी मैं इसमें पानी डाला हूँ उसका आधा हिस्सा जल जाए और आधा जो बाकी होता है तब तक मैं इसको इस पर चढ़ाता रहूँगा। तो देख सकते हैं कि बीच में एक बार मैं चेक किया हूँ, तो देख रहे हैं कि उबाल जो है बहुत ही ज़्यादा इसमें चल रहा है। थोड़ा सा और ये होगा, उसके बाद ये पानी जो है वो आधा ही हो जाएगा। तो लगभग ये दो से ढाई घंटे से मैं इसको चढ़ाए हुआ हूँ इस पर। उसके बाद जब ठंडा हो जाएगा तो इसको नीचे उतार लूँगा। तो देखिए जब ठंडा हो गया था तो मैं नीचे उतार लिया हूँ। इसका पानी जो है वो बिल्कुल आधा हो चुका है। तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो देख रहे हैं ये पानी जो है बिल्कुल आधा हो चुका है और जितने भी कीटनाशक तत्व इसमें जो पाया जाता है, जितने भी बेल वाले जो झाड़ी होता है वो या झाड़ी जो होता है पौधे का, वो सारे जो डाला था वो सब गल करके ये जो देख रहे हैं ये बिल्कुल गल चुका है। और ये इसमें के जो भी तत्व है वो सारे पानी में चला गया हुआ है और ये खाली जो है ये बचा हुआ है, जो उबालने के बाद कुछ इस प्रकार से आप देख रहे हैं हो गया हुआ। तो चलिए इसको मैं साइड कर देता हूँ, निकाल देता हूँ। इसका जितना तत्व होता है वो सभी पानी में घुल गया हुआ है।
तो पूरे इसका तत्व पानी में चला गया हुआ है और ये जो नीचे गिर गया सबको उठा कर मैं साइड कर दूंगा। और थोड़ा सा हल्का हल्का ये अभी गर्म है तो छूने लायक है। चलिए मैं हाथ से इसको निचोड़ करके निकाल लेता हूँ सभी को और फिर इस तरीके से निचोड़ लूँगा बिल्कुल, और इसमें निकाल कर साइड में रख देता हूँ। ऐसे निचोड़ निचोड़ कर सभी को हटा दूँगा। उसके बाद मैं इसको बाल्टी में छानने के काम करूँगा। तो छानूँगा जब कि ये बाल्टी को मैं साइड रख करके इसको हटा देता हूँ। फिर इस बाल्टी को मैं पास में मैं अपना रखूँगा। फिर इस पर कपड़ा रखूँगा, छानने के लिए कपड़ा लूँगा। उस कपड़े को इसको जो बाल्टी देख रहे हैं बाल्टी के ऊपर से मैं डालूँगा कुछ इस प्रकार से। ये देख रहे हैं बाल्टी बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, जो देख सकते हैं कि कितना साफ़ है। और इसमें मैं कपड़ा डालूँगा इसके ऊपर से, हल्का सा बीच में कपड़ा जो होता है वो ढीला करना पड़ता है और फिर इसको मैं बांधूंगा। तो हल्का सा ढीला कर देंगे तो ताकि इस पर आप डालेंगे तो आराम से नीचे गर सके। और प्लास्टिक के सहारे या किसी रस्सी के सहारे आप इसको इस प्रकार से बांध सकते हैं, ताकि जब ऊपर से आप डालेंगे ये लिक्विड तो बाहर ना गिर सके और सही से इसमें आराम से जा सके। तो इस प्रकार थोड़ा सा गड्ढा कर देना है ताकि ज़्यादा लिक्विड अगर गिर गया तो भी ये सहन कर लेगा। तो देखिए बंध चुका है। अब मैं जो हांडी है इस हांडी को उठा करके इस पर पलटूंगा। तो धीरे धीरे ही पलटूंगा, जो इसका लिक्विड है वो धीरे धीरे नीचे जाएगी, पूरा एक ही बार में नहीं पलटूंगा, धीरे धीरे पलटना है कुछ इस प्रकार से। ये जो देख रहे हैं ऐसे कर कर के मैं इसमें गिराते रहूँगा और देख रहे हैं कि बड़े आराम से ही छना रहा है ये। जैविक कीटनाशक जो है ये बन के नीचे के हिस्सा वाला जो है वो बिल्कुल रेडी हो रहा होगा। और ऐसे करके मैं सभी को डाल दूंगा इस प्रकार से। फिर हांडी को मैं साइड कर दूंगा और कपड़े जो है इसको खोलूंगा मैं, जो बांध करके रखा था कपड़े को बाल्टी से, इसको मैं खोल देता हूँ। इस प्रकार से मैं खोल लेता हूँ। और खोलने के बाद ये कपड़ा पकड़ करके रखेंगे, क्योंकि एक साइड से कहीं छूट जाने के बाद जो सारे ऊपर का जो है वो कहीं बाल्टी में न गिर जाए। और इसको इस प्रकार से निचोड़ दूंगा मैं, ऐसे करके निचोड़ करके इसको मैं साइड में कर देता हूँ, कपड़े को हटा देता हूँ। तो हो गया। तो चलिए ये हांडी जो देख रहे हैं इस हांडी को अब मैं साइड कर देता हूँ, हटा देता हूँ। और कैमरे को पास में कर कर के आपको इसका कलर दिखाता हूँ। जो देख रहे हैं किस प्रकार से बन के तैयार हुआ है।
और इसको डंडे से हिलाता हूँ एक बार। चलिए अच्छा होगा, मैं ये जो देख रहे हैं डब्बा, इसे ऊपर से ला करके मैं दिखाता हूँ कि कैसा इसका कलर हुआ है। इससे भी अच्छा होगा कि जो कांच के जो शीशा का बोतल होता है, चलिए उसमें मैं निकालता हूँ और उसका कलर का भी पता चल जाएगा। आपको बताऊँगा भी कि कैसे इसको यूज करना है। तो स्टोरेज करने के लिए मैं थोड़ा सा एक कांच का एक लीटर का मैं बोतल लाया हूँ। ये जो देख रहे हैं ये बिल्कुल ट्रांसप्लांट है, पूरे आर पार दिख रहा है ये जो देख रहे हैं। और इसमें ऐसे करके मैं डालूंगा, इसका कलर का भी पता चलेगा आपको। देख रहे हैं किस कलर का है। और एक लीटर कीटनाशक जो है, जैविक कीटनाशक, एक लीटर में आप बीस लीटर पानी मिक्स करके आप स्प्रे कर सकते हैं। अपने जो फूल लगाए हैं, फल लगाए हैं, सब्जी लगाए हैं, वो सब चीज़ के ऊपर इसका कीटनाशक का छिड़काव एक लीटर में बीस लीटर पानी डाल के कर सकते हैं। यानी बीस गुना इसमें पानी होना चाहिए। और हफ्ते में दो बार छिड़काव अगर आप कर देते हैं तो जितने सारे कीट जो होगा, इलिया होगा, चींटी होगा और, और सभी फंगल होगा, वो सब है गायब हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। आपका पौधा बिल्कुल लहलहाता रहेगा। ये जो देख रहे हैं can jar, इसमें पाँच लीटर का भर दिया हूँ और दो लीटर इसमें डाल दिया हूँ, तो सात लीटर ये बन के पूरा रेडी हुआ है। और कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं।